हेलो दोस्तों स्वागत आपका दोस्तामित यूटूब चानल में और आज हम यह सीखेंगे कि यह ड्रोइंग कैसे देखा जाता है ना तो यही चीज आज हम लोग सीखेंगे तो सबसे पहले हम लोग इस ड्रोइंग में चलते हैं थोड़ा मैं इसे जूम आउट कर लूँ तो बिस्कुट लगा है ब्रेसिंग लगा होगा है और उपर जाएंगे तो हम लोग देखेंगे कि इधर एक बिम लगा होगा है लास्ट में बिम लगा होगा है और इधर यह क्या लगा है एंगल लगा है ना तो यही टू लिक का हम लोग क्या करेंगे देखेंगे कि क्या देखने में आसानी हो जाएगी तो सबसे पहले नीचे देखते हैं तो इधर हम लोग देखते हैं कि यह ड्रोइंग में जो प्लेट लग रहा है नीचे पर बेस प्लेट लग रहा है और साइड साइड में क्या लग रहा है इस टेफनर लग रहा है और इधर से क्या है एक बेशργें कितना साइज तो यहां पीं इसेंडम आड़ें नहीं पूरा आसेंडे सिंटर तुंटर कितना है पठीससों इसमें कितना का बि hakk लगा है यहां पएIs रो देकर लिखाकी यानि कि यूबी 406 मतलग जो फ्लैंज टू उसका क्या है 406 है और फ्लैंज का जो डाइमिंसन है वो कितना है 178 है और 60 क्या है यानि कि एक केजी में इसका वेट रहेगा 60 केजी और यहाँ पे लिखा हुआ है C1 यहाँ पे C1 लिखा हुआ है तो यह C1 क्या है यह C1 यह है कि कॉलम 1 यानि कि बिला मिट्रियल में देखेंगे तो इसका पूरा डीटियल हमें देखने को मिलेगा तो हम लोग बिला मिट्रियल में जाते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है C1 यानि कि C1 नमबर का क्या है 406 यानि कि इसका चोड़ाई कितना है फ्लैंज टू या 68 है 40 यहां पर शिष्टी सेवन केजी तर मिटर होगा और इसका टूटल लیन्थ कितना लगेगा 148 rocky गा इसका टूटल लिएंथ इतना लगेगा और तक हो जागा तो यह है उसके पर से हमारे इधर क्या लग रहा है कुछ दिखा रहा है सीटू यहां पर क्या है सीटू और यहां पर क्या दिखा रहा है यूबी यहां कि यूबी 214 बसका यहां पर बीव लग रहा है कटके कटपिस लग रहा है इधर पर बीम पर तो इसका भी हम लोग डिटेल बिला मेट्रियल में दे सकते हैं तू कितना लग रहा है 254 एक सो ची आलीस शने का बाट का यांन कि आधाधा काट्च के दूने फगर लगा देना और कितना 20 लग रहा है 2 लग रहा है क्यों करने का दोथिस लग रहा है एकहाट के वधर लगा देंगे उत्याटथा इधर half cut 29 girate का ना तो ऐसे हम लोग देखते हैं अभी हम लोग देखेंगे नीचे नीचे में अभी लोग हम लोग देखेंगे कि 85 यह stiffness का लग रहा है वो कितना size का लग रहा है किस design का लग रहा है यह दिखना है तो हम क्या देखेंगे Detail 1 जिसे कि हम लोग पढ़ते हैं ना तो कोई chapter के answer question क्या दिया है क्या नहीं दिया है क्या क्या पढ़के जाना है तो उसका chapter number खोलते हैं उसका page number ढूनते हैं उससे ही यहाँ पे भी है जो चीज चाहिए आपको देखना है उसके दिया हुगा है उसका क्या दिया रहेगा detail यहाँ पे यहाँ पे नहीं लिखा है तो detail में लिखेगा बिलब material में detail में आपको ढूनने से मिल दाएगा अगर उससे भी नहीं मिलता है और आपको अगर confusion है तो आप fabricator से पूछ सकते हैं कि इसमें क्या लगा है कैसे लगा है कि नहीं तो पूरा drawing क्या है एकदम simple है अब यहाँ पे डाएगा है यहाँ पे इसा क्या क्या चीज लगा है तो इधर हम लोग ढूनते हैं detail one यहाँ पे detail one और one एक्स दिया हुए कि 200 वाई 300 का लग रहा है section 22 दिया हुए section one one दिया है कि flans में सटके कैसा टाइप का रिभ हमारा लगेगा ना इधर पे हमारा base plate का दिया हुए कि कि इधर किदर से कैसा कैसा stiffener लगेगा कि इतना तो कुछ ना hole to hole रहेगा तो जो हमारा base plate हो कितना है 200 वाई 200 वाई 500 का है इसे ही आपको देखने जाना सही है आपको थोड़ा सभी simple सानुबह रहेगा तो आप देख सकते हैं उसके पर से आ जाते हैं अपने main drawing में इसमें यहाँ पे angle दिया हुए यहाँ पे 19 नंबर का यह बिसकुट है इसका detail दिखा है कि इसका में कितना लगा है क्या लगा है कितना size का लगा है यह देखना है तो आप 19 नंबर का typical detail देख सकते हैं exactly हमें उतना ध्यान नहीं देना है क्योंकि मालीजी यह angle कितना के 50 by 50 into 6 यानि कि 50 का angle है तो इसमें बिसकुट कितना के लगेगा 50 का चोड़ा ही रहेगा और 70 रहेगा 50 by 70 रहेगा 10-10 mm दोनों साइट से निकला रहेगा यह पिसकुट थोड़ा सा इधर बाहर इधर बाहर निकला रहेगा वेल्डिंग के लिए और यहां पर यह देखा रहा है सात नंबर का angle है और यह कितना length है 2963 है इतना इसका length है फिर इधर दिखा रहे है यह 9 नंबर का angle है और 50 का एगल लग रहा है 1459 बटान पचास का इसका लेंद है और यह बीच में जो लगा है वह इसका डिटिल दिखना है तो हम लोग क्या करेंगे डिटेल 3 में जाएंगे तो इधर डिटेल 3 दिया हुआ था डिटेल 2 डिटेल 3 थी यहां पर डिटेल 3 हम लोग देख सकते हैं डिटेल 3 में यहां पर डिटेल 3 में देख सकते हैं इसमें चल जाएगा जिसके कारण से हमें आसानी होती है मेट्रियल कटवाने में हमलेज यह टोटल वेट है है इसका दो टन 832 है तो रिगर को भी थोड़ा सासानी होगा कि कि अतना टन का से लिग लगा है ना इससे उन लोग को भी अनुभा हो जाता है ऐसा ही सब चीज़ें यहां पर हमारा क्या दिया हुआ है यह दिया हुआ है बीम यहां पर लिखा हुआ भी 24621 यानि कि यह बीम का नाम क्या है बीवन है और टूटल लिंद कितना लगा 2494 लगेगा और यह सब 405 400 400 400 यह क्या दिया हुआ है एंगल दिया हुआ है ना और इधार जो 500 देखा रहा है यह इधर जो 500 दिखाई दे रहा है यह नीचे से उपर तक है यह जो पाइप है वो पाइप का सिंटर दिखा रहा है कि हाँ यह पाइप का इतना सिंटर रहेगा और यहां से यहां तक क्या है पाइप के इंड टू इंड या एंगल के इंड टू इंड कितना है एक मेटर से और यह बीम से जो हमारा यह लाष्ट बीम का फ्रॉंट साइड तक कितना यह दूरी है 2335 और इधर भी बीम लगेगा से इसमी साथ में और इसमें कुछ दिखा रहे है कि पाइप से जाएगा कुछ चीज का ना और उसके पर सी यहां पे कुछ दिखा रहे हैं यहां पे ऐसा Dash दिखा रहे है यहां पे जैसा इसकी वीतर स्टिफनच लगा हुआ है जैसे होता है नए एक एफ्रट होता है क्या होता है जब इसमें हम लोग हमर मारते हैं क्या क्यों सिर्फ है बाहर निकल सकता है इस लिए इतर स्टिफनल यह जरु जह हैं और यहांNow चोटा से दैने रहाएं यह एंगल के लिए, रखी कि यहां पर यहां पर एक उननल दिया हो गारी दिए और यहां पर भी एक उनnegall दिया हुए जोटा चोटा सा डिटेल्स को आपको देखना आना ज़रूल है है ना तब ही जाके आपसे गलती नहीं होगा और एक परफेक्ट चीज बनाएंगे तो जितने बारेकी से आप ड्रोइंग को देखेंगे हर एक लाइंस का कुछ ना कुछ अर्थ रहता है ना यहां पर डैस डैस दिया हुआ है ना यह तो हो गया फ्रॉन साइड अगर इसके हम बैक साइड से या साइड भी उसे दिखेंगे तो हमें ये कॉलम इस तरह दिखा देगा इधर पे कुछ दिखा रहे हैं कैएक प्लेट है इstrings ईगल आ रहा है तो यह चीज हमें नहीं लगाना है क्योंकि क्यों नहीं लगाना है मैंने बताया था जब डैस डैस लाइन दीया सब्सक्राइब सब जाके लगके इसमें ब्रेस एटेश्ट होगा दूसरे कॉलॉम से यह चीज हमें देखना है यह एंगल लग रहा है और बाकी सब यह डिटेल सब सेम ही है आपको उमेदे कोई भी डिटेल देखना हो यह जैसे कि यह 9 नमबर यह एंगल का साइज नहीं दिया हुए तो यह ह आपको खुद एक्सपेरियंस हो जाएगा और किसी से आपको पूछने का जरूत नहीं पड़ेगा ठीक है ना हर एक चीज का नमबर दिया रहता है डिटेल से दिया रहता है कौन सा चीज कैसे लगेगा क्या लगेगा किस तरह लगेगा हर एक चीज का तो आपको घबराने सोचने का मुझे ड्रूइंग नहीं आता यह नहीं आता तो आप बेगल भी मज़ सोचिए कुछ नह यहाँ पे play-dates-dates दिखाई दे रहा है यह दिएर सी लिए दास्ट कि यह वेब में लगा है उपर से flans दिखाई दे रहा है और मैंने अपना basic tutorial में बढ़ाइ था किόई डबल लाइन है तो उसलों किदर साइड से है देखना जोड़ी है और एसे एक ड्रोइंग और देखाता हूं फोर लेक्स फोर लिग में यह क्या है इसम क्लाइट फोर्म लगा हो गैने सब सिंदू से में बस यहां से यहां तक यह हो गया इधर का हमने देख लिया था और इधर का है side view यह हमारा क्या बनाना है ऐसा दोपिस बनाना है हाइडरास हमको खड़ा करके ऐसे में bracing भर देना है side side में plate लगा देना है और हमारा four leg column तयार हो जागा और इसमें कुछ additional चीज लगा है जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे क्या लगा है हमारा channel लगा होगा है और बहुत सार चीज है जो आपको देखना है center to center 25 सो है यह भी center to center कि यहाँ पे की plan है यानि कि यहाँ पे की plan से पता चल जाएगे तू लेगे कि फोर लेगे और कौन से कौन column में कितना दूरी है ऐसे ही सब चीज आपको देखते जाना है और detail देखते जाना है और आपको drawing देखना आ जाएगा और कुछ भी नहीं है तो उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आया हुआ तो like, share, subscribe किजिएगा और मुझे भी support किजिएगा जिसी कान से मैं भी future में आगे बढ़ू तो आज के लिए बस इतना है मिलते आप से चलदी next वीडियो में तब तक के लिए Goodbye, see you in next वीडियो